हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back to my channel RajPriya. आया था शादी का कार्ड और मैं कार्ड इसलिए दिखा रही क्योंकि इसमें देखिए कितने सुंदर से रोड़ी चंदन अक्षत दिख रहा है ना, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छा लगा मुझे। एंड इस बंगाली का शादी है तो दो पेज था इसमें, एक में पूरा बंगाली लिखा हुआ था और एक में इंग्लिश में लिखा हुआ था। ठंड के दिन में कहीं पे जाना बहुत ही अजीब लगता है यार, कहीं भी मन नहीं करता। और देख सकते हैं हुलिया कितना अजीब सा, घर में चार पांच कपड़ा पहन के इंसान बैठा रहता है, बट जाना पड़ेगा शादी में क्योंकि हम लोग नहीं जा पाए थे, इनका फ्रेंड का शादी था, बट आज रिसेप्शन है तो रिसेप्शन में तो जाना ही पड़ेगा। तो मैं सोची चलो ये वाला गाउन पहन लूँ। वैसे तो मुझे बंगाली का शादी हो या रिसेप्शन, मुझे बनारसी साड़ी पहनने का बहुत मन था, बट इतना ठंड था ना कि हिम्मत ही नहीं हो रहा था कि मैं पहनूँ, तो इसीलिए फिर मैंने ये गाउन पहन लिया, इनर के ऊपर ऊपर से जैकेट लगा लूँगी। लेकिन इतने इतना ही पहनने वहनने के बाद ना मुझे एक अलग ही जोश चढ़ा कि चलो मैं कोई हेयर स्टाइल बनाती हूँ। वैसे तो मुझे सुबह से पता नहीं था कि आज रिसेप्शन में जाना है, तो मैं शैम्पू भी नहीं की थी, पूरा हेयर में ऑयलिंग हो रखा है। और फिर भी मैं एक हेयर स्टाइल देखी थी तो उसको सेव करके रखी थी। मैं सोची कि चलो ट्राई करूँगी आज, बहुत क्यूट सा हेयर स्टाइल लगा था मुझे। एंड मैं बहुत ट्राई कर रही थी, बहुत बार कैमरा के आगे ट्राई की, मिरर में जाके ट्राई की, बट ये नहीं बन रहा था। आप देख सकते मैं कोशिश कर रही थी कि बन जाए, कुछ अलग दिखेगा, बट हो ही नहीं रहा था, हो ही नहीं रहा था। मैं बोली बहुत बकवास हैक है। फिर मैं जब कैमरा ऑफ कर दी तो फिर मैं अगेन ट्राई करी तो हो गया, ये देखिए। और इस तरीके से था, बहुत अच्छा लग रहा था। बाकी और भी अच्छे से बनता नहीं बन पाया, और भी एक दो बार ट्राई करेंगे तो हो जाएगा। खैर मूव ऑन, आगे चलते हैं। पहले फेस को अच्छे से क्लीन करेंगे। तो यहाँ पे मैं फेस वॉश की अच्छे से टॉवल में पोंछी। इतना ठंड में फेस वॉश करना मतलब मन करता है बस मॉइस्चराइज़र लगाओ, लिपस्टिक बिंदी लगाओ और चलो, लेकिन रिसेप्शन है तो अच्छे से जाना पड़ेगा। तो मैं सबसे पहले अपना हेयर स्टाइल ही चेंज कर ली क्योंकि मुझे ना बहुत ही अनकंफर्टेबल लग रहा था, और जिस काम में अनकंफर्टेबल लगे ना वो चीज़ करना ही नहीं चाहिए। तो मैं जैसे नॉर्मल बनाती हूँ वैसे ही जूड़ा बना ली, क्योंकि मुझे ओपन हेयर नहीं रखना था। वैसे ओपन हेयर भी रखती तो बहुत अच्छा लगता, बट लगा कि नहीं चलो कोई ना, मैं जूड़ा ही कर लेती हूँ। तो अब मैं यहाँ पर अपना स्किन केयर कर रही हूँ। पहले अच्छे से स्किन को प्रेप कर रही हूँ ताकि उसके ऊपर मैं फाउंडेशन वगैरह लगाऊँ। तो वो होता है ना ठंड के दिन में ना बहुत ज़्यादा उग जाता है, आप उसको बोल सकते हैं कि अगर आप अच्छे से ब्लेंडिंग नहीं करेंगे तो बहुत गंदा दिखता है। तो इसके लिए इसके लिए बस यही ट्रिक है कि आप अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप करिए, उसके बाद आपका स्किन मतलब एकदम अच्छा हो जाएगा। देन उसके ऊपर आप कुछ भी लगाइए तो अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। तो अच्छे से मैंने टोनर, मॉइस्चराइज़र, सीरम सब कुछ लगाई एंड उसके बाद प्राइमर लगाई, और अभी यहाँ पर मैं फाउंडेशन लगाई, बहुत हल्का सा मैक का फाउंडेशन लगाई और ये एकदम अच्छे से ब्लेंड भी हो गया। अभी भी थोड़ा आपको दिख रहा है, वो थोड़ा देर में ही सेट हो जाएगा। मेकअप कर जब आप फाउंडेशन लगाते हैं ना तो थोड़ा लगता है कि बहुत लग गया, बट वो दस पंद्रह मिनट में अपने आप होता है ना एब्जॉर्ब कर लेता है आपका स्किन। तो मैं सोची चलो इसको ऑब्जर्व होने देते हैं, तब तक हम फटाफट अपने एब्रोज़ को फिल करते हैं, क्योंकि उतना टाइम नहीं था कि मैं वेट करूँ वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो देन उसके बाद मैं आगे कुछ करूँ। तो मैं सोची सब कुछ लगे हाथ कर लेते हैं। तो अच्छे से अपने एब्रोज़ को फिल किया लॉरियल का किट से, जो कि मेरा वन ऑफ फेवरेट है। उसके बाद मैं सोची कि चलो अब आई मेकअप ही कर लेते हैं पहले। तो आई मेकअप का वैसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मुझे, वैसे बहुत मन था बहुत कुछ करने का, बट फिर मेरे को लगा कि नहीं, आज थोड़ा नॉर्मल ही रहने देते हैं क्योंकि अभी बैक टू बैक बहुत कुछ आने वाला है तो उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट आई मेकअप मैं आप लोगों को बताऊँगी। तो इसीलिए अगर अब तक आप लोगों ने मेरा फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर ले। एंड साथ ही में अगर आप मेरा वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना फेवरेट आई शेडो पैलेट लिया और इसमें से लाइट ब्राउन सा शेड ली हूँ और उसके पूरे आइज़ पर हल्का हल्का लेकर अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। और ब्लेंडिंग बहुत ही मस्ट होता है। आप जितना अच्छे से ब्लेंड करोगे उतना सुंदर आपका आई मेकअप उभर कर आएगा। देख सकते हैं मैं हल्का हल्का लेकर बहुत अच्छे से ब्लेंड करते गई करते गई करते गई। एंड ये बहुत स्मूथली ना ब्लेंड हो चुका था जो कि आपको कैमरा में एकदम अच्छे से विजिबल हो रहा है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर डार्क ब्राउन शेड लगाया क्योंकि मुझे तो हल्का सा स्मोकी इफ़ेक्ट चाहिए था। तो जो डार्क ब्राउन शेड ली हूँ वो मैं बस आउटर कॉर्नर के पास लगाऊँगी, हल्का सा लेकर उसके ऊपर मैं हल्का सा ब्लेंड कर दूँगी। एंड then उसके बाद ऊपर से मैं हल्का सा गोल्डन लगा लूँगी फिंगर के हेल्प से कुछ इस तरीके से, क्योंकि इसके ऊपर हम लगाएँगे हल्का ग्लिटर जो कि मेरा वन ऑफ़ फेवरेट है। ये देखिए ग्लिटर लगाने के बाद तो पूरा I look he change हो जाता है। एंड उसके बाद मैं हल्का सा नीचे भी अपना आइज़ के नीचे भी अच्छे से गोल्डन कलर का आईशैडो लगा के अच्छे से ब्लेंड कर ली और जो एक्सेस पाउडर था उसको रिमूव भी कर ली। एंड अब चलते हैं आईलाइनर की तरफ़। तो मैं विंग लाइनर लगाऊँगी तो मैं इस तरीके से लगाती हूँ जब मैं जल्दी में रहती हूँ। दोनों तरफ़ मैं हल्का हल्का निकाल ली, उसके अकॉर्डिंग मैं अपने लाइनर को फिल कर दूँगी। कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। पहले मैं सोची थी ना पतला सा ही आईलाइनर लगाऊँ, लेकिन फिर क्या हुआ कि जब मैं एक एक आँख में बहुत अच्छे से लग गया, जब दूसरा आइज़ में लगाने गई तो मैं ना उतना ध्यान से नहीं लगाई और वो मोटा लग गया। वैसे तो मैं चाहती तो थोड़ा सा पोंछ कर फिर कर लेती, फिर मैं सोची कि नहीं रहने देते हैं, थोड़ा सा थिक ही कर देते तो कुछ इस तरीके से अच्छा भी लग रहा था, थोड़ा डिफरेंट लग रहा था। फिर अपने वाइट काजल को लगाया, ब्लैक काजल मैं सोची लगाने का और मैं नहीं, जितने भी बंगाली लोग हैं सब ब्लैक काजल लगा कर आए होंगे क्योंकि उन लोग काजल बहुत अच्छे से लगाते हैं। तो मुझे डिफरेंट दिखना है इसलिए मैंने वाइट काजल <laughs> लगाया एंड उसके बाद मस्करा लगाई हल्का सा, यहाँ पे मैं फॉल्स लेसेस वगैरह कुछ भी नहीं लगाऊँगी। बस अब हल्का सा मैं अभी देख सकते हैं, मैं अपने फाउंडेशन को सेट भी नहीं की हूँ, डायरेक्ट यहाँ पर मैं लगा ले रही हूँ ब्लश हल्का सा। उसके बाद मैं कॉम्पैक्ट हल्का लगाऊँगी। मतलब अगर आप फाउंडेशन लगाते हो ना विंटर में तो कॉम्पैक्ट को अवॉइड ही कीजिए, तब जाकर बहुत अच्छा लगेगा। बट मैं हल्का सा लगा रही हूँ, एक बार लेकर पूरा फेस को कवर कर ली, ताकि जो मतलब एक होता है ना, आप हल्का सा कॉम्पैक्ट लगाते हो तो वो अच्छे से सेट कर देता है आपके पूरे फेस को, इसीलिए। बाकी अगर आपका फाउंडेशन से आप सेटिस्फाइड हो तो कॉम्पैक्ट का कोई नीड नहीं होता है। उसके अंदर बिंदी लगाई, हल्का फुल्का ज्वेलरी पहनी, अपने लिप्स को अच्छे से मॉइस्चराइज किया और यहाँ पर मैं ब्राइट कलर का मतलब मैं लास्ट बहुत टाइम से खाली न्यूड लिपस्टिक लगा रही हूँ और ऐसा होता है कि अगर आप एक ही चीज़ कंटिन्यूस करते जा रहे हो ना तो वो आपको आदत बन जाती है आपका। क्योंकि क्या होता है ना कि फिर वो आपके बॉडी में फिट आ जाता है। जैसे न्यूड लिपस्टिक लगाते लगाते क्या हुआ था, सिर्फ़ न्यूड ही अच्छा लग रहा था, ब्राइट तो अच्छा ही नहीं लग रहा था। तो मैं अपने डार्क लिपस्टिक लगाई, फिर भी मैं थोड़ा सा न्यूड मिला ही ली उसमें मतलब होता है ना अच्छा ही नहीं लग रहा था। फिर मैंने अपना जैकेट पहना और इसी के साथ मैं अपना हेयर्स में आगे थोड़ा थोड़ा निकाल ली, जो कि बहुत अच्छा सा लुक लग रहा था। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये लुक कैसा लगा। एंड इसी के साथ मिलते हैं रिसेप्शन वाला ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.